आपने परिक्षित में हैता आछे आजे आपने फीचर्स ओफ .NET फ्रेमवर्ग जोशू एन ये अंदर सोथी पेले आपने जोशूथ गुड डीजाइन .NET फ्रेमवर्ग के अंदर डीजाइडिंग छे एकदम फ्लिक्सिपल छे आणो आईडी चे इंटिग्रेटेड डेवलप्मेंट एजी छे तमें कोईपण इजीली विंडोस वेब अप्लिकेशन छे एनना जीवे युपरे तमना आईडीया आगी जासे फ्रेनु डीजाइनी छे ये वो वीजी छे बराबर छे तो आप एलु फीचर्स छे नेक्स नावे आवे म्हें आप ओप्जेक औरीयंटेड। प्रोग्रामें sommes फुरेटमाती टेवार्प्त टेवलप्में démont लहाए अभदीटेड् आणींत प्रोग्रामें आपक्लासप्नेंट थे क्लासंड शेतला के बराब छे नेक्स्ट आपणे जोगिए है तो कि Language independent, Language independent नी अंदर तमें यह दाइरेक्ली तमारों code छें कि computer नहीं था ऊप्रेटिंग सिस्टम नहीं वड़ेग पर तमारों code छें तमें Shishart नहीं अंदर VB.NET नहीं तर नहीं बनावों तो यह अब्र माइन चोय लाच पर उपर युयi आनि अंदर तमारो code छे, ए intermediate language नी मदद थी, वराबन में MSIL नी मदद थी, ये just in time compiler मा convert थाज है जर्श्टिन time compiler छे native code, बर्सी code मा convert करी, operating system ने आप से, पच्छी नू नेक्स्ट फिचर्स चे तो के ये जे फ्लिक्सिबल डेटा एक्सेस तो के आनी अंदर ADO.NET नी मदर थी frontend, C-sharp, सपोज C-sharp होई तो तम्हें कोई-पाण form बनाऊ सो बराबर तो ये तम्हें frontend आपड़े गणी चक्किये, बराबर चे पचिया नेक्स्ट डाइनेमिक वेब पेजिस, डाइनेमिक वेब पेजिस के अंदर तम्हें .NET framework नी मदर थी, कोई-पाण डाइनेमिक वेब साइट करना भी ये तो तम्हें ASP.NET लई शक्को, बराबर जे, तम्हें static तम्हें कोई-पाण HTML होई, अस्टेटिक होई, एक सर्वर पाण स्टोर थाक्तू, ना थीरम database, लिए अस्टेटिक होई, अच्छी नेक्स आ तम्हें CAC, Code, Access, Security ये तम्हें येमां यूज़ करो जोगे, अन अथोराइस पॉस्टन छे, ये एकसेस करी चके नहीं, बराबर जे, अन अन अथोराइस कोड छे, ये पाण एकसेस थाए लिए, तो आई यां, तम्हें आयां फीचर्स ची आपड़ा चे.NET ना, ये यां पू ये क्यूब